जा रहे हैं। बिहार सरकार शिक्षा विभाग ने जारी की फाइनली शिक्षक नियोजन का नया शेड्यूल। जी हां, आपको बता दें बिहार के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक शिक्षकों के नियोजन को लेकर के शिक्षा विभाग का एक नया शेड्यूल। खास बात यह है, यहाँ पर आपको बता दें कि पटना हाईकोर्ट ने जो आदेश दिया है, यहाँ पर आपको देख सकते हैं कि 18 फरवरी 2020 को पटना हाईकोर्ट ने जो आदेश दिया था कि वर्ष 2012 में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों का जो नियोजन होना चाहिए वे जून 2019 तक के उपलब्ध रिक्तियों को जोड़ करके जो है जून 2019 तक के जितने भी रिक्ति है इन सभी सीटों पर वर्ष 2012 में जो स्टेट का परीक्षा का आयोजन हुआ था, इसमें जो अभ्यर्थी उत्तीर्ण किए थे उनकी नियुक्ति की जाए। फाइनली बिहार सरकार,शिक्षा विभाग ने ये आदेश दिया है सभी जिला के शिक्षा पदाधिकारी को। यहाँ पर आप देख सकते हैं। आपको बता दें बिहार में पहले से जो बहाली हो रही थी वो दिनांक इकतीस बारह दो हज़ार अठारह तक की रिक्तियों को जोड़ करके स्टेट पास अभ्यर्थियों का बहाली हो रहा था, लेकिन अब यहाँ पर जो सरकार का निर्देश आया है कि एक एक दो हज़ार उन्नीस से लेकर के तीस छः दो हज़ार उन्नीस तक की अवधि में यदि कोई रिक्ति उत्पन्न होती है तो उनको भी जोड़ करके यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जोड़ करके एक रोस्टर का प्रकाशन किया जाएगा। जिला यहाँ पर आप देख सकते हैं स्पष्ट दिया गया है और इसको लेकर के सभी जो है संबंधित जिले के शिक्षा पदाधिकारी को ये निर्देश दिया गया है। यहाँ पर फाइनली ये स्पष्ट हो चुका है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि स्टेट 2012 में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को यहाँ पर जून 2019 तक के रिक्तियों पर बहाली की जाएगी। इसको लेकर के बिहार सरकार ने ये अब क्लियर कर दिया है। पटना हाईकोर्ट से फिलहाल जवाब मांगा, पटना हाईकोर्ट ने शिक्षा विभाग से जवाब मांगा था और फाइनली आज ये लेटर जारी करके शिक्षा विभाग ने ये स्पष्ट कर दिया है कि जून 2019 तक के रिक्तियों पर स्टेट 2012 की परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों का नियोजन होगा। जो शेड्यूल है कुछ इस प्रकार से है। नियोजन इकाई द्वारा मेधा सूची का सर्वाधिकरण जो किया जाएगा वो पाँच तीन दो हज़ार बीस तक अनुमोदित मेधा सूची एवं रोस्टर बिंदु के आधार पर चयनित अभ्यर्थियों का जो है सूची का प्रकाशन तेरह तीन दो हज़ार बीस तक अनुमोदित मेधा सूची एवं रोस्टर बिंदु के आधार पर चयनित अभ्यर्थियों का प्रमाण पत्र का वितरण या फिर सॉरी संबंधित प्रमाण पत्र का जांच जो किया जाएगा वो 25 मार्च 2020 तक और अभ्यर्थियों को काउंसलिंग के उपरांत जो ज्वाइनिंग लेटर दिया जाएगा वो सत्ताईस तीन दो हज़ार बीस से अट्ठाईस तीन दो हज़ार बीस तक। फाइनली आप देख सकते हैं पटना हाईकोर्ट ने जो मांगा था जवाब कि क्या जून 2019 तक के रिक्तियों पर जो है स्टेट 2012 की परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों का नियोजन हो सकता है। इस पर फाइनली शिक्षा विभाग ने ये क्लियर कर दिया है और ये सभी ज़िलों को शिक्षा पदाधिकारी को ये निर्देश दे दिया गया है। तो फिलहाल इस अपडेट में बस इतना ही।